हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? तो जी दिन आज मंगलवार का तारीख है 25 अक्टूबर और सुबह के जो है वो सात बज गए हैं। सात बजे मैंने अपना व्लॉग स्टार्ट किया है। आ, सुबह के चाय वगैरह पी के थोड़ी देर मैं घूमी हूँ और बाहर सबसे पहले आज मैंने उठते ही सबसे पहले बालकनी में से झाड़ू निकाला है, क्योंकि क्या ना इतने मच्छर आए हुए थे ना बाहर, बालकनी की लाइट ऑन थी, बहुत बहुत ज़्यादा जो है वो मच्छर एक जगह इकट्ठे हो रखे थे बहुत ज़्यादा। तो बस अभी वो सारा करके और अभी जो है आ, कुछ ये कपड़े हैं जो पिछले एक एक बार या ऐसा है कि जैसे मान लो कोई सूट दो घंटा पहना है, कोई तीन घंटा पहना है, कोई फिर मतलब ऐसा ही जो है वो टंगे हुए थे और हम लोग यहाँ थे नहीं, तो मैंने सोचा इनकी तय बना के रख देती हूँ, मैले तो ये हुए नहीं है। और दो चार बार जैसे ही मैं ये कुछ जो ज़्यादा महंगे सूट होते हैं उनको मैं ऐसा ही करती हूँ कि कुछ टाइम पहन के, ज़्यादा लंबे टाइम तो पहने नहीं जाते, दो घंटे तीन घंटे चार घंटे ऐसे ही पहने जाते हैं, तो इनको दो चार बार पहन के बाद में इनको मैं वॉश कर लूँगी। तो ये वही सूट है जो करवा चौथ वाला है, जो कुछ देर के लिए ही पहना था, मतलब आप ये मान के चलिए करीबन साढ़े बारह एक बजे के आसपास मैंने इसको पहना था और उसके बाद शाम को फिर साड़ी चेंज कर ली थी और काम वगैरह कुछ किया नहीं था। तो इस आ, सूट जो है बिल्कुल एज it is जो है वो रखा हुआ था, उस दिन से ऐसा ही टंगा हुआ था। इतना कुछ हो गया तो बिल्कुल भी किसी भी चीज़ के लिए टाइम नहीं मिल पा रहा। तो थोड़ा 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 करके सारे काम जो है वो मैं अभी जो है निपटा रही हूँ, इनकी तय बना के रख दूँगी। फिर जो बाकी के काम है, जैसे दूसरे रूम में भी मुझे जो है सामान जो है शिफ्ट करना, अभी सर्दियाँ आ गई हैं तो मैं सोच रही हूँ बेड जो ये बेड है, बेड का सिरहाना जो वो दूसरे साइड जो है वो कर देती हूँ। जैसे पहले चारपाई रहती थी ना, तो वैसा ही जो है वो बेड का सिरहाना कर देती हूँ, क्योंकि वहाँ उस टाइम पे ना दिन में जो है धूप जो है वो आती है बेड पे, तो आ, सर्दियों में वैसे ही धूप बहुत अच्छी होती है। तो मैंने सोचा लोकेशन चेंज कर दूँगी और लोकेशन चेंज करने का हमारा ये डिसीजन जो है, ये जो शिफ्ट करने का जो हमारा बेड इधर से उधर शिफ्ट करने का डिसीजन एकदम सही रहा, क्योंकि जिस साइड जो है ये हमारा बेड अभी सेट है वहाँ पर जो है अलमारी प्रॉपर जो है खुलती नहीं थी, थोड़ी बहुत ही खुलती थी। लेकिन फिर जो है दूसरी तरफ जो है जब हमने इसको सेट किया तो अलमारी जो है पूरी की पूरी जो है वो खुल रही थी। अभी जो है बस इसी को करने में जो हम दोनों के दोनों जो जन लगे हुए हैं, मैं और हिमा के पापा दोनों मिलकर ये कर रहे हैं। अकेले नहीं किया आज मैंने, क्योंकि शरीर में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं अकेले कर पाऊँ। तो बस अभी ये बेड का सिरहाना जो वो दूसरी तरफ लगा दूँगी, पोंछ दूँगी। और वैसे डेली डस्टिंग और क्लीनिंग वगैरह होती रहती है, लेकिन हल्के फुल्के ना छोटे मोटे जाले से जो है वो लगे हुए थे तो जगह जगह, और उसके जालों पे फिर वही हो जाता है ना, मकड़ियाँ तो ज़रूर के ज़रूर जो है वो मिलती हैं। तो बस अभी आ, सामान भी मैं यहाँ पे आ, सेट कर रहे थे, एक तरफ जो है ये आ, नट वगैरह सेट करना, दोनों जने मिलके जो है, दोनों ने मिलकर मतलब बहुत जल्द जो है ये काम ख़त्म कर दिया। अदरवाइज़ मैं जब मैं अकेले करती तो आ, जो है बहुत टाइम जो है वो लग जाता।
बस अभी जो है यहाँ पे बच्चों के लिए ना पजामियाँ वगैरह हिमांग के लिए मैं चेक कर रही थी है या नहीं है, आ, क्योंकि अभी आ, मौसम चेंज हो गया ना और हिमांग के पास पजामियाँ चार पाँच ही हैं, ज़्यादा नहीं है और इन पजामियों में काम जो है वो चलेगा नहीं, तो इसीलिए जो है मैं सोच रही हूँ शाम को ले आऊँगी या फिर कल एक दो दिन में जब भी टाइम मिलेगा तो आ, मैं जो है हिमांग के लिए पजामियाँ वगैरह और कुछ कपड़े जो कुछ भी लेकर आने हैं वो मैं ले आऊँगी। और यहाँ पे बेड पे मैं अच्छे से कपड़ा जो है वो लगा देती हूँ, अच्छी सी क्लीनिंग जो है बेड की हमारी जो हो गई सेट। और वहाँ दूसरी तरफ फिर मैंने जो है ये जो कल कपड़े मैंने धोए थे ना वो सारे कपड़े शाम को उतार दिए थे और इनको अभी बेड पे ही रख दूँगी, बाद में इनकी तय भी जो मुझे बनानी है। झाड़ू भी जो है वो साथ साथ में मैं लगा रही हूँ, बीच बीच में झाड़ू भी जो है वो मेरा पेंडिंग है। दोनों रूम मेरे जो है वो बहुत अच्छे से सेट हो गए हैं और झाड़ू वगैरह लगा दूंगी। झाड़ू वगैरह लगाने के बाद पोछा भी नहीं लगाऊंगी, पोछा बाद में लगाऊंगी, उससे पहले मुझे बाकी के बहुत सारे काम जो करने हैं। और भी कुछ कुछ सामान है जो आ, कुछ तो जो है हमने आ, ये ये सब हुआ तो उससे पहले जो है वो आया हुआ था और कुछ अभी आएगा तो वो इंस्टॉल हमें करवाना है। और कमेंट भी आया था कि आप मशीन लेकर आ रहे हो, तो मशीन तो अभी नहीं लेकर आ रहे, वॉशिंग मशीन या ले भी आए कुछ आइडिया अभी है नहीं, कुछ नहीं कह सकते। तो बस अभी तो मैं झाड़ू लगा लेती हूँ। बस ये था कि फिर उसके बाद जो है अभी जैसे मौसम वगैरह चेंज हो गया ना तो ये होता है कि थोड़ी बहुत देर के बाद ना चाय पीने की इच्छा सी होती है और बॉडी में एनर्जी भी इतनी है नहीं, तो धीरे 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 करके टाइम से खाना वगैरह खाएंगे ना तो एकदम जो है रूटीन धीरे धीरे हमारा जो है सेट हो जाएगा। अभी झाड़ू वगैरह लगा दिया, बालकनी तो मैंने सुबह भी लगाया था लेकिन एक बार फिर से लगा दिया। पता नहीं कहाँ कहाँ से जो चुटपुट से जो छोटे छोटे मच्छर जो खदवा है वो आती ही रहती है। तो बस अभी बैठ के जो है कपड़ों की तह बना लेती हूँ मैं। और दिन इतना छोटा हो गया है, काम बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और दिन बहुत छोटा होता है तो उसके चक्कर में ना टाइम से काम भी नहीं हो पाते, काम बहुत ज़्यादा जो है वो हो जाते हैं। इनकी तह बनाऊंगी, साथ साथ में अलमारी में जो है लगाकर मैं रख दूंगी। और मुझे ना अपनी भी अलमारी सेट करनी है, कपड़े सारे प्रेस हुए रखे हैं लेकिन क्या है ना कि आ, आ, एक प्रॉपर जगह पे जैसे मैं अच्छे से रखती हूँ ना कि एक लाइन में आ, बाहर आने जाने वाले डेली बेसिस के या मीडियम के इस तरह के जो है वो सारे मतलब एक प्रॉपर लाइन में जो है वो लगाकर जो है आ, वो मुझे रखने हैं। और बेड ये देखिए इस इधर सेट करने के बाद कितना जो है वो चेंज एकदम कितना लुक जो है वो आ गया है। और ये छोटे मोटे जो चेंजेस है कि पता है क्या होता है, घर एकदम नया जैसा जो महसूस होने लगता है, आ, मतलब एक फ्रेशनेस सी जो है वो आ जाती है। और मैं आपको खोल के भी दिखाऊंगी, ये जो सामने अलमारी है ना, ये अलमारी जो है तुरंत खुल भी जाती है बहुत अच्छे से, आसानी से पूरी की पूरी खुल जाती है।
ये बेड इधर जो है वो सेट करने के बाद दूसरी तरफ जब बेड का सिरहाना था ना, उस उधर जो है वो इतनी प्रॉपर खुलती नहीं थी, मतलब थोड़ी बहुत ही खुलती थी। आ, तो ये था तंगा, तो उसी में थोड़ा बहुत जैसे भी काम निपटाना होता था अपने कर लेते थे। लेकिन ये वाला डिसीजन सही रहा। अभी गर्मी में हम भी हम जो है इसको चेंज नहीं करने वाले हैं, गर्मी में भी ये जो है वो ऐसे ही रहने वाली है, बेड को ऐसे ही रखेंगे, पर्दे वर्दे लगाने के बाद जो है सारी चीज़ें सही सेट हो जाएंगी। और बस अभी जो है फटाफट से तय बना लेते हैं, क्योंकि बच्चों के कपड़े बहुत ज़्यादा थे। प्रेस वगैरह के जो है वो दे रखे हैं प्रेस वाले भैया को, आ जाएंगे, कल देकर आए थे तो कल जो है बस ध्यान ही नहीं रहा वापस लेकर आना, तो आज टाइम लगेगा था तो उस टाइम पे जो आज लेकर आएंगे। और कैसा लग रहा है लुक आप भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी रिक्वेस्ट है आप सबसे, पिछले चार पाँच दिन एक हफ्ते तक जो मैं वीडियो नहीं डाल पाई थी तो उसकी वजह से चैनल पे भी जो है वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो इफ़ेक्ट पड़ा है। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो जो मेरा व्लॉग जो है, ये वीडियो जो है आप लोगों को थोड़ा सा भी अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है इसको शेयर करिए वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। आप अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे लगा सकते हैं, आप इसको कहीं भी जो है वो शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं, अपने मतलब किसी भी रिलेटिव के साथ जो है वो शेयर कर सकते हैं, क्योंकि जो हमारा जो ये चैनल है वो एक फैमिली चैनल है। इस पे सारा परिवार जो है इसको आराम से बैठकर जो है वो देख सकता है। अभी बारी आती है माँ के पापा की अलमारी की, इसको भी थोड़ा बहुत कपड़े इधर उधर हो रखे, साथ साथ में इनको भी सेट कर दूंगी। बच्चों की अलमारी भी जो है मैंने साथ साथ में जो उसको सेट कर दिया है। ये कुछ टी शर्ट्स वगैरह जहाँ रखने होते हैं ना, जैसे मैं टी शर्ट से अलग रखती हूँ, पजामियाँ अलग रखती हूँ ताकि छाटने में दिक्कत ना हो। और ये शर्ट्स वगैरह भी जो है अलग से रखी हुई थी, इसी के नीचे रखी हुई थी, हैंगर में नहीं लगा के रखी थी, पता नहीं कब कहाँ से नीचे जो है वो दबी रह गई। तो बस इनको भी मैं साथ साथ में लगा के जो है वो रख दूंगी। तो अभी आपने देखा ना, मैंने जब बच्चों के कपड़े सेट करे थे उस टाइम पे अलमारी, ये देखिए ये अलमारी भी एकदम प्रॉपर खुल गई, अदरवाइज़ ये वाली तो खुल ही नहीं रही थी। तो बस अभी जो इस सामान को भी साथ साथ में सेट कर देंगे। और सेट करने के बाद जो बस अब रहता है मेरा, और फिर उसके बाद जो है जाऊंगी किचन में, क्योंकि जो है आज दूध वाले भैया भी थोड़ा सा जो है वो जल्दी आ गए थे। उसके बाद पोछा वोछा तो अभी लगेगा नहीं, काफ़ी टाइम जो है के बाद जो है पोछा लगेगा, अभी जो है नहीं लगने वाला है। दूध वाले भैया आ गए थे तो मेरा पतीला भी बाकी था, पतीला मैंने धोया नहीं था, साथ साथ में पतीला भी धोकर मैं जो है वो रख दूंगी। और यही होता है हम औरतों का कि सुबह से शाम हो जाती है लेकिन काम हमारे ख़त्म नहीं होते, और अब तो दिन इतना छोटे हो जाते हैं। वैसे ही जो है आ, मतलब ये रहता है कि सुबह का काम ख़त्म हुआ तो दोपहर का शुरू हो जाता है, दोपहर का ख़त्म हुआ तो शाम का जो है वो शुरू हो जाता है।
बस यही सिस्टम जो है वो चलता रहता है। दूध जो है वो मैंने उबलने के लिए जो है वो रख दिया है और आज बहुत टाइम के बाद एक प्रॉपर रूटीन जो है मैं आप लोगों के साथ जो है वो शेयर कर रही हूँ। और यहाँ पर जो है मेथी रखी हुई थी तो मेथी जो है काट के रख दी थी, तो इसको साथ साथ में धोकर जो है थोड़ा सूखने के लिए इसको छोड़ दूँगी, पानी इसमें से टपक जाएगा। मेथी जो है रोटी में डाल दूँगी या मेथी का पराठा बना दूँगी या मेथी की जो है वो रोटियाँ सेक दूँगी। साथ साथ में तब तक जो है बर्तन वगैरह सारे के सारे जो है वो लगा कर रख दूँगी। और क्योंकि उसके बाद थोड़े बहुत बर्तन मेरे पास रखे हुए हैं चाय पानी के, ज़्यादा नहीं है, आपको दिख सिंक में दिखाई भी नहीं दे रहे होंगे, बिल्कुल थोड़े से ही बर्तन है। तो इनको भी मुझे वॉश करना है, पीने का पानी भी जो है कैंपर मुझे फल करना है। और यहाँ पर ये सामान भी जगह जगह जो है वो फैल गया था, तो इसको भी जो अच्छे से मुझे सेट करना है। बस इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, टोकरी वगैरह ये सब रखा हुआ है और थोड़ा बहुत सामान जो इधर से उधर जो है वो फैला हुआ उसको तो देखो सेट करना ही जो है वो करना है। और नीचे जो है आज हमने एक मटकी फोड़ के उसमें अलग से जो है जैसे बाहर गली में जानवर वगैरह घूमते रहते हैं उनका तो खाना वगैरह डालते हैं ना, तो वो एक अलग से मटकी आज एक बार फिर से लगा दी है। मैं दो तीन बार लगा चुकी हूँ, लेकिन फिर कोई ना कोई इसको ना फोड़ देता था, तो अभी जो वो फिर से उसको लगा दिया। अभी ये थोड़े से ही बर्तन थे चाय पानी के, ज़्यादा नहीं है, तो इसको भी साफ़ कर देंगे। साथ में जो है टिफ़िन है, जो कैसरोल होता है ना जिसमें हम रोटियाँ वगैरह रखते हैं वो भी है, उसको भी साथ साथ में अच्छे से क्लीन जो है वो मैं कर दूँगी। और ये हो गया सेट। और उसके बाद अब बारी आती है रोटियाँ वगैरह जो है वो सेकने की। और मुझे लगा था कि शायद मेरा कैमरा ऑन है, मैं और मैं कैमरा जो है वो ऑन करना भूल गई थी और मेरा जो है बहुत सारी क्लिप्स जो है वो मिस हो गई या पता नहीं ये आ, इसमें जो है मेमोरी फुल हो गई, क्या हुआ मुझे पता ही नहीं चला कैसे कब क्या हो गया। तो बस अभी तो सिर्फ दूध उबलने के लिए रख दिया, साथ साथ में ये सब्जियां वगैरह जो आई थी इनको भी जो है वॉश करके रख दूंगी और व्लॉग का एंड करूंगी मैं यहीं पे। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, टिल then bye bye. जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है प्लीज़ रिक्वेस्ट है लाइक कर देना, शेयर कर देना, वीडियो को अच्छा लगे तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, till then bye bye and thank you so much for watching my vlogs. Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।